नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित पाठक, आप हैं outside Dalal street. जनरली इस चैनल पे हम लोग स्टॉक मार्केट, ट्रेडिंग, इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड बात करते हैं, लेकिन आज मुद्दा कुछ और है। आज इस वीडियो से मेरे दो ऑब्जेक्टिव हैं। आप सब जानते हो मेरे चैनल को डिलीट करने का प्रयास किया गया है। mukul agarwal नाम का एक चैनल है, काफी बड़े चैनल है, एक मिलियन से ज्यादा उनके सब्सक्राइबर हैं, बहुत बड़ा चैनल है। उन्होंने मेरे चैनल पे Copyright strike डाली है। मेरे दो बहुत ही शानदार वीडियो को उन्होंने डिलीट किया है। इससे रिलेटेड मैं बात करना चाहता हूँ और मेरे दो जो ऑब्जेक्टिव है वो एक्सप्लेन कर देता हूँ इस वीडियो से। सबसे पहले आप देखोगे ना, youtube पे कॉपीराइट गलत डाल देना एक बहुत ही कॉमन, बहुत ही सामान्य सी बात है। आप देखोगे बड़े यूट्यूबर आए दिन छोटे यूट्यूबर्स पे Copyright strike गलत डाल देते हैं। इस वीडियो से मेरा जो उद्देश्य है कि किस तरह से आपको इससे डील करना चाहिए, मैं चाहता हूं कि पब्लिक को भी पता चले, क्योंकि इस बारे में अवेयरनेस बहुत कम है और जो छोटे यूट्यूबर हैं या नॉर्मल भी यूट्यूबर्स हैं उनको इस बारे में पता चले कि किस तरह से इसको आपको बचने का प्रयास करना चाहिए। दूसरी बात है, मैं mukul agarwal जी से one to one face to face बात करना चाहता हूं, क्योंकि आप जानते हो ये मेरे ना मैसेज, ना रिप्लाई, ना वीडियो का रिप्लाई, कोई रिप्लाई नहीं कर रहे हैं। उन्होंने बस Copyright strike डाला, उनको मजा आ गया होगा और कोई रिप्लाई ही नहीं कर रहे हैं। तो मैं चाहता हूं कि इस वीडियो को वो देखें या उन तक पहुंचे, ताकि वो समझे कि यार किसी पे गलत Copyright strike डालना देखो बिल्कुल भी अच्छी चीज नहीं है। अगर आपको लगता है इसने कोई मिस्टेक की थी तो आप मैस-, मैंने ईमेल भेजा तो है सर आपको, मैंने आपसे कांटेक्ट करने की कई बार प्रयास की है कि कुछ भी ऐसा इशू होगा हम और आप दोनों मैच्योर हैं, आप उम्र में इतने बड़े हो, आप मकाम में इतने बड़े हो, दोनों लोग मैच्योर हैं, एक दूसरे से वार्तालाप करके चीजों को सुलझाने का प्रयास कर सकते हैं। लेकिन पीछे जाके Copyright strike डालना क्या ये जरूरी था? क्या चैनल को बर्बाद करने का प्रयास करना जरूरी था? नहीं था। तो मेरा उद्देश्य यह है कि आप तक ये वीडियो पहुंचे। अब सबसे पहले आपके कई सारे सवाल थे और ये पूरी घटनाक्रम मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा इसी वीडियो के माध्यम से कि ये क्या हुआ है। और कई लोग सवाल पूछते हैं सर वो वाला वीडियो देखना है। सबसे पहले वो जो वीडियो है वो आप देख ही नहीं सकते हो, आंसर है क्योंकि mukul agarwal जी के द्वारा सबसे पहले मेरे चैनल पे Copyright strike डाली गई है। उसके अलावा वो दोनों वीडियो को डिलीट कर दिया गया है, यानी वो वीडियो डिलीट हो चुके हैं youtube से। हो सकता है आने वाले समय में मैं कुछ ऐसा करूं कि वो वापस आ जाए, लेकिन अभी वो दोनों वीडियो डिलीटेड हैं। मैं एक्सप्लेन करूंगा कि क्या था ऐसा कि उनको इतना खतरा लगा कि मेरे चैनल को और वीडियो को दोनों को डिलीट करना पड़ गया उनको। मैं बताता हूं क्या हुआ है। उसके अलावा कई लोगों का सवाल है ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई भी Copyright strike डाल दे, youtube कुछ नहीं करता इसके मामले में। ये सारे जो आपके विचार हैं, सारे जो आपके सवाल हैं ना, मैं उसको प्रॉपरली इस वीडियो के माध्यम से आंसर करूंगा। ये देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि ये क्या, क्यों होता है, कैसे होता है। सबसे पहले कौन से वीडियो डिलीट किए गए हैं। ये वीडियो मैंने बनाए थे पिछले साल, लास्ट ईयर की बात है, 2022 की, लगभग जून जुलाई के महीने में बनाए गए थे ये वीडियो। सवाल है ये वीडियो डिलीट कब किए गए और मेरे चैनल पे Copyright strike कब डाली गई है। ये Copyright strike मुझे आई है 2023 के मई 9 को, यानी आप समझ रहे हो पिछले साल जून जुलाई में डाले गए वीडियो पे आज 9-10 महीने के बाद ऑलमोस्ट एक साल हो रहा है, तब जाके मेरे चैनल पे Copyright strike डाली गई है और वीडियो को डिलीट किया गया है। सबसे पहला आपका सवाल होगा ऐसा क्यों, इतना टाइम क्यों लिया गया? क्योंकि उस समय मेरा चैनल बहुत ही छोटा था, अभी भी काफी छोटा है लेकिन उस समय और भी छोटा था, हजार के आसपास सब्सक्राइबर थे, ना मेरा चैनल मोनेटाइज था। तो अग्रवाल जी और उनकी टीम को लगा होगा कि इस समय Copyright strike डालेंगे भी तो इसको उतना नुकसान नहीं होगा, इसीलिए उन्होंने इंतजार किया 9 से 10 महीने, ऑलमोस्ट एक साल, और एक साल के बाद जाके 9 मई 2023 को उन्होंने Copyright strike डाली है। आप समझ रहे हो ना, एक साल इंतजार किया गया इस चीज को करने के लिए। दूसरी बात है, वीडियो में ऐसा था क्या, आपने भी कुछ गलत किया होगा तभी Copyright strike डाली है, वरना youtube ऐसा होने नहीं देता। ये दोनों क्वेश्चन का आंसर प्रॉपरली दूंगा। सबसे पहले वीडियो के बारे में बता दूं, वो वीडियो mukul agarwal जी एक्चुअली एक वीडियो बनाए थे। उन्होंने बोला था कि एक ऐसी सीक्रेट स्ट्रेटजी होती है जिससे आप किसी भी स्टॉक की चाल, कितना वो मूव करेगा पहले ही पता कर लोगे। ये नहीं पता होता है, इसलिए काफी लोग नुकसान करते हैं। ये वीडियो हो सकता हो अभी भी उनके चैनल पे हो। और उस वीडियो में लास्ट में उन्होंने बोला कि ये सीक्रेट स्ट्रेटजी मैं आपको तब बताऊंगा जब आप मेरा कोर्स को खरीदोगे। मैं वो वीडियो देख रहा था, मैं देखता हूँ, अच्छा लगता है यार, अपनी कम्युनिटी के ही लोग हैं, मैं सबके वीडियो देखता हूँ और सीखने को भी मिलता है कई लोगों से काफी चीजें। लेकिन जब उन्होंने बोला ये चीज मैं अपने कोर्स में आप खरीदोगे तब बताऊंगा, तो मैंने क्या किया, मेरे दिमाग में आ गया था, मैंने ये सारी चीजें पढ़ रखी है और कहाँ से पढ़ी है ये मैं एक्चुअली उनको बताऊंगा कि ये ओपन सोर्स पब्लिकली अवेलेबल था। तो मैंने क्या किया, ये स्ट्रेटजी के बारे में उनके कमेंट सेक्शन में पूरा लिख के एक्सप्लेन कर दिया, बता दिया कि देखो मेरे हिसाब से आप ऐसा ऐसा करोगे आपको मिल जाएगा। वो सोर्स क्या था, मैंने बोला था ये फ्रीली अवेलेबल है, उस वीडियो में आंसर भी किया था। वो वीडियो कई लोगों ने देखा होगा, एक्चुअली वो मेरे चैनल पे one of the highest view वाला वीडियो है, इसीलिए डिलीट किया गया। लगभग 20 से पच्चीस हजार, तीस हजार तक उसके व्यू हो गए थे, आप समझ सकते हो। तो मैंने एक्सप्लेन किया था ये फ्रीली अवेलेबल स्ट्रेटजी है, आप जाओ एनएसई की वेबसाइट पे जो कि पब्लिक वेबसाइट है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, वहां पे जाओगे ऐसे जाओगे, यहाँ पे आपको ये डेटा मिलेगा, इस डेटा का यूज करोगे, कुछ कैलकुलेशन बताई थी और आपको बताया था कि यार ये तो आपके लिए अवेलेबल है फ्रीली, आप लोग यूज कर सकते हो। तो उन्होंने क्या किया, मेरा कमेंट डिलीट कर दिया पहले। तो उसके बाद मैंने बोला, अपने वीडियो में ये बोला था, छह मिनट के आसपास का वीडियो था, आप में से कई लोगों ने देखा होगा। मैंने बोला सर ने मेरा वीडियो कमेंट डिलीट कर दिया, इसीलिए मुझे लगा और अच्छा है मैं वीडियो के माध्यम से एक्सप्लेन करता हूं। मैंने उस पूरे वीडियो में यही स्ट्रेटेजी, जितना मुझे नॉलेज थी और सारी नॉलेज पब्लिक सोर्सेस से थी, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट से मैंने उठाया था डेटा। ये मैं उनको ईमेल करने वाला हूं, उसमें भी एक्सप्लेन करूंगा। तो वो वीडियो मैंने डाला, इन्होंने फिर 9 से 10 महीने बाद अगले साल जाके वो वीडियो मेरा डिलीट कर दिया। अब आपका ये सवाल है, इसमें लगता तो नहीं Copyright strike कुछ भी एक्ट होती है? आपका ये भी सवाल हो सकता है या कई लोगों का ये सवाल हो सकता है, क्या आपने उनका कोई कंटेंट उठाया था उस वीडियो से? क्योंकि ज्यादातर आपको इतना पता है कि किसी का भी आप कंटेंट उठा लोगे या उनकी वीडियो में से छोटी सी क्लिप उठा लोगे तो शायद आप पे Copyright strike लग जाए। लेकिन मेरे केस में शानदार बात यह है कि मैंने एक सेकंड की भी, एक सेकंड की भी क्लिप उनके चैनल, उनके वीडियो से नहीं उठाई। उसके बाद भी Copyright strike मेरे चैनल पे डाल दी गई। आप पूछोगे ऐसा कैसे हो सकता है, youtube ने ऐसा कैसे होने दिया? इसका आंसर देता हूं, और ये कई सारे छोटे क्रिएटर्स के दिमाग में भी आता है, तो उनके लिए भी ये लर्निंग हो जाएगी। देखो, इसके दो आंसर हैं कि क्यों youtube ऐसा करता है। सबसे पहला, जो हम लोग छोटे यूट्यूबर्स हैं ना, हम लोग बहुत छोटे हैं, हम लोग इस प्लेटफॉर्म पे काफी कम व्यू लाते हैं, काफी कम व्यू का एड देखते हैं, तो youtube को उतना हम लोग से फायदा नहीं होता है। वो बात अलग है कि छोटा क्रिएटर ही नया कंटेंट बना के इस प्लेटफॉर्म को आगे बढ़ाता है, लेकिन जो बड़े क्रिएटर है जिनके एक मिलियन, दो मिलियन, तीन मिलियन व्यू सब्सक्राइबर्स हैं, उसके प्रति थोड़ा सा ये रहता है कि यार ये नाराज ना हो, किसी भी फील्ड में होगा, कहीं पे भी ऐसा होगा, थोड़ा सा बायस रहता ही है। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि youtube बायस्ड है, एक्चुअली नेक्स्ट जो मैं आपको बात बताऊंगा ना उससे आपको और क्लैरिटी हो जाएगी। लेकिन एक चीज होती है कि ये बड़े क्रिएटर अगर अपना कुछ भी बताता है कि यार ये मेरा कंटेंट चोरी कर रहा है, ये मेरा कंटेंट को कॉपीराइट लगा रहा है मेरे कंटेंट पे, तो youtube एक्चुअली अपनी तरफ से एक स्टेप आगे बढ़ के कहता है कि हाँ इनके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप इस सोचो वो उस कंपनी के टॉप परफॉर्मर्स हैं, तो उसके प्रति थोड़ा सा youtube कोशिश करता है कि इनको दिक्कत ना आए, जो कि सही बात है, मैं youtube को गलत नहीं मानता। उसके अलावा youtube कानून तौर पे प्रतिबद्ध है ऐसा एक्शन लेने के लिए, इसमें youtube की कोई भी गलती नहीं है। आपके मैंने सारे कमेंट पढ़े थे, आप लोग भी सोच रहे थे यार youtube ऐसा कैसे होने देता है, या छोटे क्रिएटर्स भी कई बार ऐसा सोचते हैं youtube क्यों होने देता है। उसका आंसर है youtube लीगली बाउंड है कि उसको एक्शन लेना है। मैं आपको जो भी चीज बताता हूं ना वो प्रॉपर डेटा लाके ही बताता हूं, चाहे वो स्टॉक मार्केट की बात हो चाहे वो यहां की बात हो। तो अभी मैं आपके सामने कुछ डेटा प्रोड्यूस करूंगा कि youtube ऐसा कैसे और क्यों होने देता है। बस एक सेकेंड, मैं आपको वो दिखा देता हूं।
अब देखिए, जो भी डेटा मैं यूज कर रहा हूं ये भारत का कानून है जिसके अंतर्गत ये सारी चीजें आती है। जितने क्रिएटर्स हैं या पब्लिक है जो youtube पे आने वाले हैं, उनके ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। ये सारी चीजें भारत के कॉपीराइट एक्ट 1957 के अंतर्गत आती है। ये भारत का कानून है और मेरे पास आपके सामने ये बेयर एक्ट है, इसको बेयर एक्ट कहते हैं, यानी मदर लॉ है जहां से सारा कानून निकल के आता है, ठीक है। तो ये मतलब बिल्कुल ऑफिशियल है, भारत सरकार का है, ठीक है। अब आपका सवाल है youtube कुछ करता क्यों नहीं है या कैसे एक्शन ले लेता है। इसके लिए आपको सेक्शन 51 पे जाना होगा। यहाँ पे मैंने नोट करके रखा है, ये पेज 39 पे आपको मिल जाएगा। जैसे ही आप सेक्शन 51 पे जाते हो, section 51 clause A sub clause second, इस पे जाते हो बिल्कुल प्रॉपर कानूनन तरीके से। आप यहाँ पे जाओगे, जब ये सब क्लॉज सेकंड पे आओगे ना, permits for a non profit और place use for a communication of the work to the public. Basically इसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि अगर कोई पर्सन कॉपीराइट कर रहा है या कोई पर्सन आपके प्लेटफॉर्म या आपकी जगह पे भी कॉपीराइट इंफ्रिंजमेंट कर रहा है और आपको पता है, तो आप भी लायबल हो जाते हो, यानी वो आपकी गलती मानी जाएगी। हाँ, इसमें यह चीज है कि आपको पता होना चाहिए कि ये कुछ ना कुछ गलत कर रहा है। अगर आपको नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो होता क्या है, youtube जब कोई copyright strike करता है तो youtube एक प्लेटफॉर्म है, तो youtube बाय लॉ प्रतिबद्ध है उस पर एक्शन लेने के लिए। अब youtube क्या कर सकता है, अपनी तरफ से उसको चेक कर सकता है। लेकिन आप एक चीज सोचो, youtube के प्लेटफॉर्म पे करोड़ों क्रिएटर्स हैं, मेरे जैसे आपके जैसे करोड़ों क्रिएटर हैं। क्या हर किसी के केस को youtube जाके खुद से चेक करेगा? क्या इतना रिसोर्सेज youtube के पास है? और अगर रिसोर्सेज भी है, क्या इतना समय और रिसोर्स youtube ऐसा प्लेटफॉर्म देना चाहेगा? बिल्कुल नहीं देना चाहेगा। वो इस पछड़े में पड़ना ही नहीं चाहता है। youtube कहता है ये तुम्हारे और दूसरे क्रिएटर के बीच की बात है, हमें कानून कहता है कि हमें एक्शन लेना है तो हम जल्दी से जल्दी एक्शन ले लेते हैं ताकि हमको कोई रिस्क ना आए। वैसे भारतीय कानून और जो यूएस का कानून है डीएमसीए है, उसके अंदर ये सारे प्लेटफॉर्म youtube, ये इन पे आप केस नहीं कर सकते हो, ये सेफ हार्बर के अंदर आते हैं, ये कानून में है। तो बेसिकली youtube को ये कार्य करना पड़ता है और youtube से आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो कि youtube हर एक केस को देखे और उसके मेरिट को पढ़े। वो काम जज साहब का है, वो youtube खुद से नहीं कर सकते, उतने रिसोर्सेज भी नहीं है और उतना समय भी नहीं देना चाहता youtube। तो पहली बात मैंने आपको एक्सप्लेन करते कि youtube को अगर आप कॉपीराइट डालते हो, आप बड़े चैनल हो, youtube मान के चलता है कि आप सही कर रहे हो और तुरंत उस पर एक्शन ले लेता है, ठीक है। और जो कि कुछ हद तक सही है क्योंकि youtube चाहता है उसके प्लेटफॉर्म पे कोई भी कॉपीराइट का वॉयलेशन ना हो। तो youtube इस क्षेत्र में मेरे पे एक्शन लेने पे गलत नहीं है या किसी और पे भी एक्शन लेता है तो गलत नहीं है। तो पहला क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया है। अब अग्रवाल जी, देखो मैंने उनका कोई कंटेंट कॉपी नहीं किया, कोई कुछ किया भी नहीं, फिर भी उन्होंने मेरे ऊपर Copyright strike डाल दिया। और कई लोगों, कई जो छोटे-छोटे क्रिएटर हैं उनके साथ ऐसा होता है कि बिना मतलब के आप पे Copyright strike डाल दी जाती है। उसके बाद मैंने अग्रवाल जी को मेल किया, मैंने गूगल को मेल किया। आप मानो मैंने गूगल की जो सर्विस है उससे पूछा पहले कि मेरे पे क्यों एग्जैक्ट रीजन बताओ ना, मुझे एग्जैक्ट रीजन पता होगा तभी तो मैं इसके खिलाफ एक्शन ले सकता हूँ। मुझे एग्जैक्ट रीजन ही नहीं पता चला पहली बार में। आज जाके मैंने दूसरी बार गूगल से कोशिश की पता करने की कि कैसे मेरे पे Copyright strike डाला गया। तब आज जाके मुझे बोला गया कि जिसने आप पे Copyright strike डाला है वो ऐसा मानते हैं कि आपने उनका कंटेंट चोरी कर लिया है, ऐसा मानते हैं, इसलिए हमने एक्शन लिया। तो मुझे एग्जैक्ट रीजन पता चला आज जाके, वरना अग्रवाल जी को तो मैं कब से मेल कर रहा हूं, इतना भी नहीं है कि वो मेरे मेल का आंसर कर सके। तुम दूसरे के खिलाफ एक्शन ले रहे हो, मैन्युअली तुम मेरा वीडियो का यूआरएल कॉपी पेस्ट करके उस पर मेरे चैनल पे स्ट्राइक डाल रहे हो, मेरे को नुकसान पहुंचा रहे हो, मेरा करियर बर्बाद कर रहे हो, लेकिन इतना नहीं है कि तुम एक आंसर कर सको। यार एक कर्टिसी होती है यार, आप प्लेटफॉर्म पे हो, पब्लिक प्लेटफॉर्म पे हो, इतना कर्टिसी होनी चाहिए ना कि अगर गलती से मुझसे कोई गलती हो जाए तो एटलीस्ट भारत की सभ्यता, भारत की संस्कृति इतना सिखाती है कि दूसरे बंदे को आप कुछ बताओ। खैर ये तो मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है, लेकिन हाँ मैं मानता हूं कि आपको एटलीस्ट बताना चाहिए था, इतना तो बनता था, लीगली नहीं बनता था लेकिन आपको बताना चाहिए। ना बताना भी आपकी मिस्टेक है, लीगली मिस्टेक है, उसके बारे में भी अभी जस्ट मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले अगर कोई आप पे गलत Copyright strike डाल दे या आपने छोटा सा किसी का भी कंटेंट उठाया, आपका वीडियो 10 मिनट का है, आपने 3 सेकंड की क्लिप लगा दी, लोग आप पे जबरदस्ती Copyright strike डाल रहे हैं, इन्फ्रिंजमेंट बहुत ही केसेस में नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? सेक्शन 52 इंडियन कॉपीराइट एक्ट आप जाओगे, यहाँ पे क्लॉज ए में जाओगे, ये क्लॉज ऐड किया गया है 2012 के अमेंडमेंट में, क्योंकि उनको भी पता था बहुत लोग जबरदस्ती Copyright strike डालने जा रहे हैं इंटरनेट के आने के बाद, तो उन्होंने पहले ही से यहाँ पे अमेंड किया है लोग को। आप देख सकते हो क्लॉज ए में फेयर डीलिंग की बात हुई है। आप कई बार सुनते हो ना फेयर यूज में, फेयर यूज में, तो फेयर यूज है क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, कानून में है। आ, आपको, हमें, जो भी भारत के सिटीजन है सबको ये मिला हुआ है। ऐसा नहीं है कि आप कानून से आगे जाके जबरदस्ती किसी पे Copyright strike, किसी का करियर बर्बाद करने पे आ जाओगे, नहीं है। भारत का जो देश है ना वो कानून से चलता है, आपकी मर्जी से नहीं चलता है। आप यहाँ पे देखिएगा 52 सेक्शन 52 क्लॉज ए में फेयर डीलिंग की बात की गई है और फेयर डीलिंग को एक्सप्लेन किया गया है। अब इसके आप जब सब क्लॉज सेकंड पे आओगे, आप किसी भी कंटेंट को क्रिटिसाइज कर रहे हो या रिव्यू कर रहे हो उसके वर्क को या किसी और के भी वर्क को, तो ये फेयर डीलिंग फेयर यूज में आएगा।
मतलब अगर आप उसका थोड़ा सा कंटेंट यूज भी कर रहे हो, आपने देखा होगा मूवी के रिव्यू करते हैं लोग, मूवी के रिव्यू करते हैं, कुछ हद तक बताते हैं कि यार हल्का सा दिखा देते हैं, कहते हैं अरे यहाँ पे आप देखिएगा ये इतना अच्छा नहीं है, ये ग्राफिक अच्छे यूज नहीं हुआ है। सब लोग करता है youtube पे, आपने भी देखा होगा। ऐसा नहीं है ना कोई भी उठ के उसके ऊपर Copyright डाल दे तो फिर तो youtube और इंटरनेट ही खत्म कर दो आप जैसे लोग, तो ऐसा नहीं होता है। क्योंकि रिव्यू करना, क्रिटिसाइज करना किसी को भी, ये फेयर यूज में आता है under Indian copyright act section 52, आप सब क्लॉज सेकंड में देख सकते हैं। उसके अलावा आप देख सकते हो reporting current event, current affair, including reporting of a lecture. किसी ने कुछ सिखाने का प्रयास किया है, वो लेक्चर दिया पब्लिक में, अगर आप उसके बारे में भी लोगों को थोड़ा सा बता रहे हो तो भी वो फेयर यूज के अंदर है। तो काफी चीजें आपको मिली हुई है, ऐसा नहीं है कोई भी आप पे गलत Copyright strike डाल देगा। हाँ डाल देगा, youtube एक्शन ले लेगा, ठीक है, वो youtube का काम है, वो अपने आप को सेव करने के लिए करता है, अच्छी बात है। लेकिन आप असहाय नहीं हो, आपको कानून आपके साथ खड़ा है अगर आपने गलत काम नहीं किया है। ये मैं बताना चाहता हूँ सारे यूट्यूबर्स को, सारे यूट्यूबर्स को, क्योंकि बड़े यूट्यूबर्स के साथ भी ऐसा काम होता है, कॉर्पोरेट उनके ऊपर डाल देते हैं गलत गलत Copyright strike. मतलब बहुत ज्यादा बुरा हाल है यार अब्यूज का youtube पे, बहुत ज्यादा बुरा हाल है। उसके अलावा आप देख सकते हो यहाँ पे आप लोग कई लोग देखते होंगे छोटे छोटे क्लिप्स बना के वीडियो बनाते हैं, वो क्लिप्स किसी ना किसी के होते हैं ना, मूवी की, किसी और के वीडियो का छोटा छोटा क्लिप्स बना के अपना कंटेंट बनाते हैं। अगर हर कोई एक सेकंड का भी यूज कर ले, उस पर Copyright strike डाल दिया जाए ना, तो उस टाइप के कंटेंट खत्म हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे सब क्लॉज एच में आप देख सकते हो, publication in a collection mainly for a non copyright matter bonafide intended for a instructional use. यानी अगर आप किसी को कुछ सिखाने के लिए अच्छे इंटेंशन से किसी को सिखाने के लिए कुछ भी कार्य कर रहे हो, और ऐसा नहीं आपने पूरा कॉपी कर लिया, आप थोड़ा सा कर रहे हो, मेजर पोर्शन नहीं है। यहाँ पे जब भी केस, कई केस आपने देखोगे, कई केस यहाँ पे मैंने यहाँ पे देखे भी हैं, आप देख सकते हो Mohendra Chandra versus emperor Calcutta high court का केस था, तो वहां पे कलकत्ता हाईकोर्ट ने बोला था there is no reproduction if there is no copying of the work and defendant makes his own version और goes in a common source if any. यहाँ पे कलकत्ता हाईकोर्ट क्या बोलता है इस केस में, बोलता है कि अगर उसने आपका कंटेंट लिया ही नहीं है तो Copyright strike हो ही नहीं सकती है, या Copyright का वॉयलेशन नहीं हो सकता है, स्ट्राइक की बात तो youtube पे ही है। उसके अलावा वो ये भी बोलते हैं अगर उसने कोई, मान लो आपके और उसके कंटेंट में कुछ सिमिलैरिटी है, लेकिन वो जो उसने कंटेंट लिया है वो पब्लिक पे है, जैसे मैंने एनएसई की वेबसाइट से लिया है तो एनएसई की वेबसाइट से आपने भी लिया है, मैंने भी लिया है। अब आप कह दो कि नहीं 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 तुमने Copyright कर दिया है क्योंकि तुमने, मैंने अपने चैनल पे एनएसई का डाटा यूज किया था, तुमने यूज कर लिया, लो Copyright strike है। ऐसा नहीं होता है, यहाँ पे क्लियरली है, पब्लिक सोर्सेज से जो भी इंफॉर्मेशन आप लेते हो वो Copyright strike पे नहीं जा सकती है, ना वो आपका कंटेंट है, मतलब आपको अधिकार ही नहीं है उस पर, वो आप उस वर्क के ऑथर नहीं हो कि आप उस पर Copyright डाल सको। तो ये सारी चीजें हैं, आप देखोगे बिल्कुल क्लियर है और फ्रीली अवेलेबल है ये।
बहुत ही छोटा एक्ट है ये, 57 पेजेस का है। इसको आप सबको जो भी youtube पे है ना एक बार पढ़ लो, ताकि ये समस्या जानते हो ना बार बार आती रहेगी आपके साथ। बहुत सारे लोग हैं जो आप ग्रो करोगे उनको अच्छा नहीं लगता है, तो आपके साथ ये चीजें होती रहेगी। इसीलिए मैं जरूर कहूंगा कि एक बार सारे यूट्यूबर्स को ये जरूर पढ़ना चाहिए। उसके अलावा एक चीज मैं जरूर एड्रेस करना चाहूंगा, ये है ना, मैं क्या कह रहा था कि mukul agarwal जी को मैं बार बार मेल कर रहा हूँ, गूगल से मैं, मैं बात कर रहा हूँ कि क्यों डाला है। अब उन्होंने डाल दिया अग्रवाल जी ने, उनको बड़ा अच्छा लग रहा होगा, देखो ये कल का लौंडा, इसको मैंने परेशान कर दिया, वो खुश होंगे या उनकी टीम खुश होगी, I don't know. लेकिन वो मेरे मेल का रिप्लाई नहीं कर रहे, उनकी टीम को भी मेल किया, उनको भी मेल किया, nobody is interested in replying, कोई रिप्लाई नहीं कर रहा है, कोई ये तक नहीं बता रहा है कि क्यों copyright strike डाली है। बस हाँ डाल दिए और आपके दो कंटेंट डिलीट कर दिए, क्योंकि ये कोई बताने के लिए आगे नहीं आ रहा, वो तो बिल्कुल नहीं आ रहा है। यहाँ पे सेक्शन 55 पे आप देखोगे बात की गई है कि किस तरह से इंफ्रिंजमेंट होता है, ठीक है। लेकिन इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज कानून में लिखी हुई है, यहां से पढ़िए, प्रोवाइडेड that, please इस पे नोट करिएगा, if the defendant proves that the date of the infringement he was not aware and had no reasonable ground for believing that the copyright subsisted in that work, the plaintiff shall not be entitled to any remedy other than the injunction in respect to the infringement or the decree to the whole or the part of the profit made by the defendant by the sale or infringement copy of the court in the circumstances deemed reasonable. क्या कहना चाहता है, बहुत बड़ी अंग्रेजी है, बड़ी सिंपल शब्दों में कहना चाहता है कि देखो मान लो कॉपीराइट हो गया, कॉपीराइट किसी ने इंफ्रिंजमेंट हो गया, लेट से हुआ भी है, लेकिन तब कोर्ट ये देखता है या कानून ये कहता है कि पहले ये बताओ इसने जानबूझ के तो नहीं किया, कहीं ऐसा तो नहीं है कि डिफेंडेंट को, जैसे कि इस केस में वो पर्सन कि उसको पता ही ना हो कि यहाँ पे कोई कॉपीराइट एग्जिस्ट करती है, उसको पता ही ना हो कि कॉपीराइट इंफ्रिंजमेंट हो रही है उसके एक्शन से, तो एटलीस्ट उसे पता होना चाहिए ताकि आप क्लेम कर सको कि कॉपीराइट का वायलेशन हुआ है। अगर ऐसा नहीं है, उसको पता ही नहीं था कि ये किसी कॉपीराइट के अंतर्गत आता है, या जैसे मैं कह रहा हूं मुझे बताने को तैयार ही नहीं है लोग, <laughs> मैं मेल कर रहा हूं, मैं गूगल से बात कर रहा हूं, मैं हर कुछ कर रहा हूं, कोई बताने को तैयार ही नहीं है, तो ये चीज अच्छी नहीं है। ये आपको अच्छा लग रहा होगा लेकिन लीगल टर्म्स में it is not good. Read section 55, please read it and I am telling you to read it sir. इसीलिए आपको बताना चाहिए एटलीस्ट हुआ क्यों। लास्ट वीडियो में भी मैंने यही बात कही थी आपसे, एटलीस्ट बताओ तो, और सर ऐसा कुछ हुआ होगा हम दोनों मिल के सॉल्व कर लेंगे, इतनी बड़ी तो बात नहीं है ना, youtube की बात है, वीडियो की बात है, दोनों लोग मैच्योर है, सॉल्व कर लेंगे। आपसे लगातार कह रहा हूं लेकिन आप मानने को तैयार नहीं हो, I don't know why. उसके अलावा एक चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, मैं कह रहा हूं ना, youtube पे लगातार गलत copyright strike डाले जा रहे हैं। कुछ बड़े चैनल होते हैं जो एरोगेंस में क्या सोचते हैं यार ये बड़ा हो रहा है, इसको तुरंत कॉपीराइट। मेरे केस में देखो ना, नौ महीने दस महीने एक एक साल बाद copyright strike डाली गई है। डेफिनेटली ये बोनाफाइड या अच्छे इंटेंशन से नहीं डाली गई है, वरना आप मेल करके मुझे कह सकते थे कि वीडियो हटा लो, आप मेल करके या तो वीडियो हटवा सकते थे। आप चैनल को डिलीट करने पे आ गए, आपने copyright strike चैनल पे डाल दिया। आप जानते हो ये हमेशा के लिए रहती है, ऐसा नहीं है ये खत्म हो जाती है यार। youtube को पता होता है इस पे copyright strike लग गई है, बहुत बड़ी चीज होती है यार, कितना मेंटल प्रेशर होता है जो बंदा रात दिन मेहनत करके कंटेंट बनाता है ना। और आप मेरे कंटेंट देखो, आपको समझ में आ जाएगा कितना मेहनत करता हूँ मैं, और मैं करता हूँ और आज बोलूंगा भी, क्योंकि आप मेरे उस काम को खत्म करने के आ रहे हो। एक व्यक्ति, किसी भी पर्सन, महिला और पुरुष, उसका नाम किस चीज से होता है? उसके काम से होता है। आप मेरे काम को ही डिलीट करने पे आ गए ना। मैं इस प्लेटफॉर्म पे इसीलिए आया था ताकि मैं अपनी नॉलेज को शेयर कर सकूं, और उसके बदले हो सकता है कई लोग कहेंगे हाँ सर ये बताते हैं, जो आता है वो कोशिश करते हैं, लेकिन आप उस मेहनत को ही डिलीट करना चाहते हो, जबकि आप खुद यूट्यूबर हो, मैं जानता हूं आप भी मेहनत करते होगे, तो आपको और समझना चाहिए। लेकिन छोटी सी बात जो कि कोई बात नहीं है ना, मैंने कोई गलत कार्य किया है, आप मेरे चैनल पे स्ट्राइक डाल देते हैं सर, बहुत बुरी चीज है। और कई छोटे यूट्यूबर्स के साथ ही होता है, इसीलिए आपको section 60 of Indian copyright act पता होना चाहिए। सेक्शन 60 आप पढ़ो, बहुत इंपॉर्टेंट है। Remedy in the case of groundless threat of legal proceeding. अगर कोई आपके खिलाफ गलत लीगल थ्रेट देता है कि तुमने तो कॉपीराइट कर दिया है बिना प्रूफ के, बिना तुम्हें बताए, जबरदस्ती आपके खिलाफ गलत गलत एक्शन ले रहा है, जैसे कई केसेस में होता है youtube पे, है ना, कई केसेस में youtube पे होता है, नॉर्मल वर्ल्ड में भी होता है, आप पे गलत केस डाल देते हैं, तो आपके पास क्या कानूनन कुछ राइट्स हैं, कुछ आप काम कर सकते हो, और हाँ कर सकते हो। यहाँ पे आप देखो, अगर कोई आपके खिलाफ aggrieved thereby notwithstanding anything contained, मतलब आपको अनफेयरली ट्रीट करता है, उसके बाद आपके खिलाफ गलत कॉपीराइट लॉसूट फाइल करता है, आपके खिलाफ गलत एक्शन लेता है Copyright Law के अंतर्गत, तो आप कानूनन आपके पास दो सुविधाएं उपलब्ध हैं जो section 60 clause A clause B में क्लियरली लिखी हुई है। और इसीलिए मैं सीधे आज भारतीय कानून उठा के लाया हूं ताकि आपको ये विकिपीडिया ये वो सब नहीं, जो कानूनन सही चीज लिखी हो वो पता चले। यहाँ पे लिखा है objection, obtain an injection, obtain an injunction against the continuance of such threat. मैं एक्सप्लेन करता हूं। एंड, एंड लिखा हुआ है कानून में, भाषा बहुत इंपॉर्टेंट है, और एंड ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड का मतलब है ये तो है ही और इसके अलावा ये भी है, दोनों चीज हो सकती है, ये इंपॉर्टेंट है।
And recover such damages if any as he has sustained by reason of such threat. अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। अगर आपके खिलाफ कोई भी गलत कॉपीराइट एक्ट के अंदर गलत एक्शन ले रहा है तो section 60 clause A and B आपको दो राइट देता है। सबसे पहला, जो आपके खिलाफ गलत कार्य कर रहा है, बार-बार कर रहा है, तो सबसे पहले उसको एक वार्निंग दी जाएगी, लीगल वार्निंग दी जाएगी कि boss you are doing it wrong, ऐसा मत करिए। एंड और नहीं कि या तो वार्निंग दी जाएगी या तो ऐसा नहीं, दोनों चीजें हो सकती है। एंड लिखा हुआ है। एंड अगर जिसके खिलाफ आपने गलत कॉपीराइट एक्ट के अंतर्गत कोई भी प्रक्रिया करने की कोशिश की गई है, उसको जो भी हानि हो रही है उसको भी आपको भरपाई करनी पड़ेगी, चाहे मोनेटरी हो, किसी भी टाइप की हानि हो रही है तो आपको भरपाई करनी पड़ेगी। ये भी सेक्शन 60 क्लॉज बी में दिया हुआ है। तो दोस्तों अगर आपके खिलाफ इस टाइप से गलत एक्शन लिया गया ना, तो प्लीज इस पूरे कानून को आप पढ़ें, भारतीय कानून आपके साथ है। अगर आप गलत नहीं करते हो ना, आपको पूरी प्रक्रिया दी गई है, आपके साथ कुछ गलत हुआ है आपको रिकवरी भी मिलेगी। इसीलिए हम सबको जो भी फील्ड में आप काम करते हो उससे रिलेटेड कानून पता होने चाहिए, और बहुत आसान है पता करना, पढ़ना ही तो है, पढ़ना ही तो है, और फ्री अवेलेबल है। ये सारी ये सारी चीजें कहाँ से मैं पाया हूँ, कई लोग कहेंगे इंडियन कॉपीराइट ऑफिस है, आप बस गूगल पे सर्च करोगे आपको ये भारतीय कानून फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ में मिल जाएगा। आप भी पढ़ो, आप भी पढ़ो, आपके खिलाफ कोई भी गलत कार्य हो आप उससे रिलेटेड कानून पढ़ो और आपको समझ में आ जाएगा कानून सबके लिए बराबर है। अब ये सारी चीजें, इससे एक चीज तो हो गई है, अगर कोई क्रिएटर है, अगर उसके खिलाफ इस टाइप से गलत एक्शन हो रहा है, मेरे साथ तो हो ही रहा है, वो किसी और के भी खिलाफ हो रहा है, क्योंकि होता रहता है, ये प्लीज आप वीडियो उनके साथ शेयर करिए, उनके साथ और सारे यूट्यूबर्स के साथ शेयर करिए, प्लीज करिए। मैं कह रहा हूं आज शेयर करने को, इससे होगा क्या, ये जो प्रक्रिया चली है ना गलत कॉपीराइट की, और क्या होता है हम लोग छोटे यूट्यूबर ना डर जाते हैं, क्योंकि ना हमें कानून पता होता है, फिर डर भी लगता है चैनल डिलीट ना हो जाए, कई लोग का उसी से अर्निंग है, तो बिल्कुल खौफ में आ जाते हैं, डर जाते हैं। बड़े यूट्यूबर्स के साथ बहुत पैसा है सर, बहुत पैसा है, करोड़ों रुपए की कमाई है, आप भी जानते हो ना। लेकिन जो छोटा यूट्यूबर ना उसकी यूट्यूब से कमाई है, वो अपने पैशन के लिए वीडियो बना रहा है, उस पर copyright strike डालते तो उसको एक तो घबराहट हो जाती है कि यार मेरा चैनल डिलीट हो जाएगा, मेरी मेहनत खराब हो जाएगी, मेरा करियर शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाएगा, उसके सपने टूट जाएंगे, उसकी मेहनत बर्बाद हो जाएगी। दूसरी बात है उसको कानून के बारे में नॉलेज भी नहीं होती है, तो एक डर हो जाता है कि अब मैं क्या करूं, तो वो अपनी आवाज़ बंद कर देता है, बोलना बंद कर देता है। आप लोग भी, कई लोग बोल रहे थे सर ऐसा मत करिए वैसा मत करिए, सर ये डर नहीं बैठना चाहिए।
डर कानून का ही होना चाहिए, किसी व्यक्ति का नहीं होना चाहिए। अगर आपने गलत काम किया डर होना चाहिए, नहीं किया डर नहीं होना चाहिए। कानून से डरो सिर्फ, वो बंदा डर जाता है, वो छोटा यूट्यूबर डर जाता है क्योंकि उसको पता नहीं होता है। लेकिन बहुत ज़रूरी है पता होना, तो इसको शेयर करिए। दूसरी बात है, अग्रवाल जी से मेरे अगेन रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेल का रिप्लाई करिए, प्लीज़ बात करिए, कोई भी कोई भी इशू हो यार, मैं हमेशा ये एक ही चीज़ कह रहा हूँ, आप इतने बड़े हो, इतने बड़े मकाम पे पहुंचो, हम और आप दोनों मैच्योर हैं। क्या एक नॉर्मल इंसान की तरह बातचीत करके चीज़ों को सॉल्व नहीं कर सकते हैं? किसी के बर्बाद कर देना बहुत ज़रूरी है? नहीं है ना, नहीं है, स्पेशली पब्लिक प्लेटफॉर्म पे नहीं है, तो मत करिए ना। आप बहुत चीज़ कर सकते थे, मेल कर सकते थे, बार बार कह रहा हूँ बहुत चीज़ कर सकते थे, और मैं अपनी तरफ से उस पर एक्शन लेता पर्सनली, लेकिन और मैं आपकी रिस्पेक्ट करता था उस समय, मैं बिल्कुल लेता, लेकिन आपने CHANNEL DELETE करने के ऊपर आ गई, गलत है सर। आप इसको, हो सकता हो सभी से कुछ ना कुछ गलती हो सकती है या कुछ भी हो सकती है, मैं कहता हूँ गलती भी नहीं है, मिसअंडरस्टैंडिंग है, हम दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग है, मे बी मैं ही नहीं समझ रहा हूँ, ठीक है, ये भी हो सकता है। तो क्या एक दूसरे से बात करके समझ के इसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं सर? मेहनत करते हो आप भी, मैं भी मेहनत करता हूँ, इसको सॉल्व कर लेते हैं ना। तो प्लीज़ मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, इस copyright strike को हटाइए। कोई भी मिसकम्युनिकेशन, मिसअंडरस्टैंडिंग है तो बातचीत करके इसको सॉल्व कर लेंगे। मैं तो ये भी कहूंगा कि मतलब मैं बहुत छोटा क्रिएटर हूँ, लेकिन मैं आपसे ये भी कहूंगा आइए मिलके जिस काम के लिए यहाँ पे आए हैं ना वो करते हैं, जनता की हेल्प करते हैं, एक मिल के लाइव स्ट्रीम कर लेते हैं सर। मेरी तरफ से ये भी प्रपोजल है, आप नहीं करोगे, मैं काफ़ी छोटा क्रिएटर हूँ, आप मेरे साथ कोलेबरेट नहीं करना चाहोगे, I can understand, but publicly मैं इसको आउट कर देता हूँ, मैं तो तैयार हूँ सर। आप इस copyright strike को वापस लीजिए, एक कोलैबोरेट करते हैं, एक अच्छा कंटेंट बनाते हैं, एक लाइव स्ट्रीम करते हैं, जनता से इंटरेक्ट करते हैं, उनके क्वेश्चन को लेते हैं वन टू वन, ये भी हो सकता है। जिस काम के लिए आए हैं वो काम को आगे बढ़ाते हैं सर। ये सब चीज़ों के बीच में कहाँ पढ़ना था वो ट्रेडिंग से रिलेटेड, कहाँ पढ़ने आ गए लॉ, लीगैलिटी, समझ रहे हो ना, it's a distraction sir, जो काम है वो करते हैं। दूसरी बात है, पब्लिक से लास्ट रिक्वेस्ट है, पहले आप इसको शेयर करिए, बड़े यूट्यूबर छोटे यूट्यूबर सबको शेयर करिए। छोटे यूट्यूबर्स को ये पता होना चाहिए उनके अधिकार क्या है। बड़े यूट्यूबर्स कई लोग होते हैं जो बहुत ही अच्छे होते हैं, बहुत ही शानदार होते हैं, वो उन तक ये बातें पहुंचनी चाहिए सर, क्योंकि वो स्टेक होल्डर है, वो शेयर होल्डर है youtube के। ये प्लेटफॉर्म रहेगा तभी आप और हम रहेंगे, तभी हम लोग का बेनिफिट होगा। इस तरह से चीज़ों का अब्यूज होगा तो ये प्लेटफॉर्म भी धीरे धीरे, तुरंत नहीं लेकिन धीरे धीरे प्लेटफॉर्म पे बहुत असर पड़ेगा, क्योंकि कोई छोटा बंदा जो सपना लेके आता है, नई नई चीजें सिखाने के लिए आता है, नई कंटेंट बनाता है, वो बंदा एग्जिस्ट ही नहीं कर पाएगा। हर कोई उसके खिलाफ कॉपीराइट करके उसको डिलीट कर देंगे।
ये एक रिस्क है। तो इसको प्लीज शेयर करिए सारे यूट्यूबर्स के साथ। इनफैक्ट बड़े यूट्यूबर्स को टैग करिए, आप टैग करिए, उनके चैनल पे बताइए, इस तक बातें पहुंचाइए बड़े यूट्यूबर्स के साथ। मतलब ये चीज़ें मैं चाहता हूँ कि पहुंचे, ये बात पहुंचे उन तक। Thank you so much for watching this video. अब हम लोग नॉर्मल कंटेंट पे आएंगे, ट्रेडिंग, इन्वेस्टमेंट, ये सारी चर्चा, ये सारी बातें करेंगे। बट हाँ, ये एक चीज़ है जो मेरे दिमाग में परेशानी तो होती है। आप गूगल स्टूडियो पे जाते हो youtube पे वीडियो अपलोड करने, बड़ा बड़ा लाल रंग में लिखा रहता है one copyright strike has been acted, one out of three. तो एक टाइम बम होता है ना, कब फट जाए पता ही नहीं है। तो वो एक खतरा है, मेंटल प्रेशर बना रहता है, वन आउट ऑफ थ्री, वो हमेशा दिक्कत ही रहती है copyright strike. बहुत ही खराब लगता है, बहुत ही खराब। Thank you so much for your time, thank you, take care.